आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, ग्लोमेरुलसों में कैप्सूल से तरल को निस्यंद करने के लिए कितनी शुद्ध प्रवणता चाहिए? तो दोस्तों, हमसे पूछा गया है कि जो ग्लोमेरुलस होता है, उससे अगर हमें कैप्सूल, उसके कैप्सूल से अगर हमें तरल को निस्यंद करना है तो उसके लिए हमें कितनी प्रवणता की आवश्यकता होगी? तो दोस्तों, जो ग्लोमेरुलस होता है, ठीक है, क्या होता है? ग्लोमेरुलस, यह नेफ्रॉन का अग्रभाग होता है, ठीक है, किसका भाग होता है? नेफ्रॉन का भाग होता है। और इसमें क्या होती है? परानिस्यंदन की क्रिया होती है, ठीक है, क्या होती है? परानिस्यंदन की क्रिया होती है, जिसके द्वारा जो आवश्यक पदार्थ होते हैं उन्हें यहाँ से पुनः अवशोषित किया जाता है। और इसके लिए जो प्रवणता की आवश्यकता होती है, ठीक है, क्या होती है? प्रवणता की आवश्यकता होती है, वह होती है 20 एम एम एच जी, ठीक है, कितनी होती है? 20 एम एम एच जी। और इस प्रवणता को वास्तविक, ठीक है, क्या कहा जाता है? वास्तविक प्रभावी, ठीक है, क्या कहा जाता है? वास्तविक प्रभावी निस्यंदन दाब भी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? वास्तविक प्रभावी निस्यंदन दाब भी कहा जाता है। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें पहला दिया गया है 20 एम एम एच जी, दूसरा दिया गया है 50 एम एम एच जी, और तीसरा दिया गया है 75 एम एम एच जी, और आखिरी विकल्प दिया गया है 30 एम एम एच जी। तो दोस्तों, जो पहला विकल्प दिया गया है 20 एम एम एच जी, तो दोस्तों 20 एम एम एच जी जो होती है इसे ही क्या कहा जाता है? शुद्ध प्रवणता या वास्तविक प्रभावी निस्यंदन दाब कहा जाता है, जिसके हमें परानिस्यंदन या निस्यंदन के लिए आवश्यकता होती है, अतः यह विकल्प हमारा सही है। दूसरा है 50 एम एम एच जी, तो दोस्तों यह विकल्प हमारा गलत है क्योंकि हमें 20 एम एम एच जी की आवश्यकता होती है। तीसरा है 75 एम एम एच जी, तो दोस्तों जो यह दाब होता है, यह जो ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस होता है उसकी रुधिर कोशिकाओं में उपस्थित होता है, ठीक है, किसमें उपस्थित होता है? उसकी रुधिर कोशिकाओं में, ठीक है। और पिचहत्तर एम एम एच जी जो होता है, इस, यह रुधिर कोशिका में उपस्थित होता है और इसे ग्लोमेरुलर, ठीक है, क्या कहा जाता है?
ग्लोमेरुलर द्रव स्थैतिक दाब कहा जाता है, ठीक है? क्या कहा जाता है? ग्लोमेरुलर द्रव स्थैतिक दाब कहा जाता है, ठीक? तो दोस्तों यह विकल्प भी हमारा गलत है क्योंकि यह शुद्ध प्रवणता नहीं है। और तीस, चौथा और आखिरी विकल्प दिया गया है तीस एम एम एच जी। तो दोस्तों जो तीस एम एम एच जी होता है, यह दाब जो ग्लोमेरुलर होता है उसकी जो रुधिर प्लाज्मा होती है, ठीक है, क्या होती है? प्लाज्मा उसमें उपस्थित होता है और इसे क्या कहा जाता है? कोलाइडी परासरणी दाब कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? कोलाइडी, ठीक है, क्या कहा जाता है? कोलोइडी परासरणी दाब कहा जाता है, ठीक है। और दोस्तों हम इस जो द्राव प्रवणता होता है उसे इस सूत्र के द्वारा भी ज्ञात कर सकते हैं, जिसे क्या कहा जाता है? वास्तविक प्रभावी निस्यंदन दाब यानी कि E F P effective filtration pressure और जी एच पी यानी कि ग्लोमेरुलर द्रव स्थैतिक दाब minus sorry minus B C O P, ठीक है, कोलोइडी परासरणी दाब यानी कि C O P plus G H P glomerular C glomerular hydrostatic pressure, ठीक है। और दोस्तों जो हम यहाँ पर ई एफ पी याद करने वाले हैं उसमें जी एच पी का हमें क्या दिया जाता है? पिचहत्तर एम एम ओ एच जी और सी ओ पी जो होता है वह कितना होता है? ठीक है, कितना होता है? तीस, ठीक है, कितना होता है? तीस और जी एच पी कितना होता है? अट्ठारह। तो दोस्तों जब हम इसे ज्ञात करते हैं तो लगभग हमें कितना प्राप्त होता है? तीस और दस चालीस, हम इसे अप्रोक्स यहाँ पर कितना मान लेते हैं? चालीस मान लेते हैं लगभग, और चालीस में सत्तर जाते हैं तो पच्चीस। तो दोस्तों बीस से पच्चीस M M H G hydrostatic pressure की शुद्ध प्रवणता की हमें आवश्यकता होती है और इस आधार पर हमारा जो पहला विकल्प है हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।